आज हम चर्चा करेंगे कि आप सर्जन बनना चाहते हैं तो आपकी कुल्डी में एक युग को जरूर देखिए कि अगर मंगल सोरासी का छटे भाव में हो या दसम भाव में हो तो आप सर्जन अच्छा सर्जन बन सकते हैं जैसे कि इस कुल्डी में देख रहे हैं कि आठवा और छटे भाव में मंगल सोरासी का है तो यह स्थिति दरसाती की जाद तक अच्छा सर्जन बन सकता है तो इसमें यह है कि मंगल जो है उसका जो बल है अच्छा होना चाहिए बलवान होना चाहिए अर्थात की उसके अंश अच्छे होना चाहिए तो यह आप जरुब देखे जिएगा यह सिंपल सा सूत्र था कि अगर सर्दिन बनना है तो सहुरासी का मंगल छटे भाव में हो या तो सही जब होना चाहिए